Hey guys, thank you so much for coming back. कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे? मेरा नाम है सुनील। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। स्पेसिफिकली डिस्कस करने वाले हैं आज के वीडियो में क्लैट एग्जामिनेशन 2021 की या फिर उसके बाद भी 2022 के लिए या 23 के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो क्या आपका अप्रोच होना चाहिए, कौन सी वो बुक्स हैं जो आप रेफर कर सकते हैं और इस क्लैट एग्जामिनेशन को सक्सेसफुली क्लियर कर सकते हैं या फिर पहले ही अटेम्प्ट में आप क्रैक कर सकते हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए सीधा चलते हैं हमारे वीडियो पे। उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे सुंदर सा लाल कलर का बटन है, प्लीज दबाइए, नोटिफिकेशन बेल को हिट करिए ताकि सबसे पहले हमारा वीडियो आपको मिल सके। चलिए स्टार्ट करेंगे। देखिए सबसे पहले बुक्स बताने से पहले थोड़ा सा पैटर्न हम देख लें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो कि अभी नाइन्थ या टेंथ में हैं और आगे जाके क्लैट देने वाले हैं, बेस्ट बुक्स के वीडियो में आ तो गए हैं। चलो उनको सबसे पहले थोड़ा सा पैटर्न से अवेयर करा जाए। तो नॉर्मल सी बात है, ड्यूरेशन रहता है दो घंटा, जल्दी जल्दी पैटर्न देखने वाले हैं। 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सारे के सारे हमारे मल्टीपल चॉइस आपको क्वेश्चन यहां पर मिलते हैं। लैंग्वेज पेपर की सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश रहती है। हर एक राइट आंसर का आपको एक मार्क्स मिलता है। नेगेटिव जो भी आप गलत करते हैं क्वेश्चन उसका पॉइंट टू फाइव कट जाता है। कोई आंसर छोड़ देते हैं, नहीं अटेम्प्ट करते तो उसका कोई मार्क्स नहीं कटता है। सेक्शंस की बात करेंगे तो कुल मिला के पांच सेक्शंस हमें देखने को मिलते हैं। पहला इंग्लिश लैंग्वेज रहता है, 28 से 32 क्वेश्चन आते हैं। Current affairs including general knowledge 35 से 39 तक क्वेश्चन आते हैं। क्वांटिटेटिव टेक्निक मैथमेटिक्स में 13 से लेकर 17 तक क्वेश्चन आते हैं। लीगल रीजनिंग में 35 से 39 तक क्वेश्चन आते हैं। लॉजिकल रीजनिंग में 28 से 32 तक क्वेश्चन आते हैं। कुल मिला के अगर देखा जाए तो इन टोटल 150 हमें क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। चलिए अब सीधा चलते हैं हमारे आज के टॉपिक के ऊपर जो कि है CLAT books. अब मैं हर सेक्शन की एक बुक बताने वाला हूं। देखिए यहां पर मैं आपको दो से तीन बुक्स भी बता सकता था, लेकिन मेजोरिटी ऑफ the बच्चे या सक्सेस जो सीक्रेट है ना यहां पर वो ये है कि एक ही बुक फॉलो करिए, लेकिन इतनी अच्छी तरीके से उस बुक को हमें पढ़ना है ताकि कोई भी कॉन्सेप्ट हमें मिस ना हो और हम इजीली सिलेबस टाइम पे कवर कर पाएं। देखिए सिलेबस टाइम पे कवर करना और सिलेबस का रिवीजन मल्टीपल टाइम्स करना, यही है सीक्रेट टू सक्सेस, राइट। सबसे पहले बात करूंगा उन बच्चों के लिए जिनको ऑल इन वन गाइड चाहिए। कई बच्चे बोलते हैं कि सर हमें हर सेक्शन के अलग बुक नहीं चाहिए, तो सर हमें एक बुक बता दो, हमें एक बुक बता दो जिसके अंदर सारे सेक्शन आ जाए और हम पढ़कर हमें आइडिया भी लग जाए, थोड़े बहुत सैम्पल पेपर भी हमें मिल जाए, प्रीवियस ईयर पेपर भी मिल जाए और हमें इन टोटल हमें आइडिया लग जाए और हम मेहनत करके हम एग्जामिनेशन क्लियर कर लेंगे। तो उनके लिए बच्चा ऑल इन वन गाइड में सेल्फ स्टडी गाइड है CLAT 2021 बाय अरिहंत एक्सपर्ट्स की। अच्छा, जो भी मैं बुक्स यहाँ पर आ, डिटेल करने वाला हूँ, बताने वाला हूँ आपको, सबके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा आपको CLAT exam books नाम से, उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरी लिस्ट खुल जाएगी, उसमें से क्लैट की बुक्स देखनी है।
वहाँ से चाहें तो वहीं से परचेज कर सकते हैं, नहीं तो नोट डाउन कर लीजिए और अपने मार्केट से जाकर आप परचेज कर सकते हैं। पूरी की पूरी चॉइस आपके ऊपर है। चलिए, अरिहंत एक्सपर्ट्स की आती है बच्चा सेल्फ स्टडी गाइड नाम से, लिंक को क्लिक करेंगे आपको रीडायरेक्ट करेगा, वहाँ से आप देख सकते हैं, वो आप परचेज कर सकते हैं। One of the best book है अगर ऑल इन वन गाइड अगर आप चाहते हैं। सिंपल हो रहा है। चलिए प्रीवियस ईयर पेपर, अब बच्चे पूछते हैं सर प्रीवियस ईयर पेपर बहुत ज़रूरी है आप बताते हैं, लेकिन आपने यहाँ पर मेंशन नहीं कर रखे। देखिए मैंने इसलिए मेंशन नहीं कर रखे क्योंकि 2019 के बाद पैटर्न चेंज हो गया है और 10 साल के 5 साल के अगर आप पेपर करेंगे तो पैटर्न डिफरेंट होगा, कंप्लीटली अलग होगा, तो वहां पर मैंने रेफर नहीं कर रखे। इंस्टेड ऑफ मैंने यहां पर एक बहुत ही बेहतरीन सैंपल पेपर आपके लिए सेट ऑफ 15 न्यू सिलेबस पे जो डिपेंड करता है या जो नो, न्यू सिलेबस पे जो पैटर्न पे बना गया सैंपल पेपर्स है वो मैंने आपके लिए रेफर करे हैं। यहाँ पर ओसवाल के, जी हाँ वही ओसवाल है, इलेवन ट्वेल्थ में जो आप बोर्ड में सैंपल पेपर करते हैं उसी के 15 सैंपल पेपर के यहाँ पर एक बुक आती है, बहुत ही बेहतरीन है, न्यू पैटर्न पे बेस्ड है, राइट। जो भी आपका पैसेज टाइप जो आजकल क्वेश्चन आते हैं उस पे बेस्ड है, तो ये मस्ट हैव गाइड मैं इसको बोलूँगा जो आप परचेस करनी है, राइट। सैंपल पेपर में ओसवाल के सैंपल पेपर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप देख सकते हैं, राइट। चलिए अब आते हैं सेक्शन वाइज। कई बच्चे बोलते हैं सर हमें सेक्शन वाइज पढ़ना है तो उनकी बुक्स बताइए। इंग्लिश लैंग्वेज के लिए एक बुक अगर आपको परचेस करनी है वो होनी चाहिए objective general English by R S Agarwal sir की, राइट। करंट अफेयर्स की बात करूंगा तो करंट अफेयर्स में मंथली करंट अफेयर्स प्रिपेयर करने के लिए प्रतियोगिता दर्पण या फिर न्यूज़पेपर, दोनों में से एक, राइट। अगर आप न्यूज़पेपर नहीं पढ़ रहे हैं तो प्रतियोगिता दर्पण पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो करंट अफेयर्स आप वहां से आ, आप मैनेज कर सकते हैं। और देखिए मैं ये लास्ट में भी बोलने वाला था लेकिन मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ, सबसे वाइटल अगर चीज़ मुझसे पूछोगे क्लैट एग्जामिनेशन में से क्रैक करने के लिए क्या होनी चाहिए, वो है आपका understanding level. Understanding level in sense of कि आप पैसेज को पढ़कर, पैसेज क्यों बोल रहा हूं क्योंकि हर क्वेश्चन में मैंने पैटर्न बताया था आपको आ, दो दिन पहले एक वीडियो आया है जहां पर मैंने आपको सैंपल पेपर दिखाया है एक, और सैंपल पेपर में जितने भी क्वेश्चन हैं सब कैसे बेस्ड हैं, रीडिंग पैसेज बेस्ड है। पैसेज है उसके बाद 4 से 5 क्वेश्चन है हमारे, राइट। तो यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग लेवल बहुत ही स्ट्रांग होना चाहिए, उसके लिए न्यूज़पेपर पढ़ना मस्ट है। 70% सक्सेस आप अपने आप सिर्फ और सिर्फ न्यूज़पेपर रीड करके पा सकते हैं क्लैट एग्जामिनेशन में, इसलिए रोज इंग्लिश का न्यूज़पेपर पढ़ना मस्ट है अगर आप इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने की सोच रहे हैं। न्यूज़पेपर पढ़ने से ना सिर्फ आपका करंट अफेयर्स इंप्रूव होगा, ना सिर्फ आपका इंग्लिश इंप्रूव होगा, ना सिर्फ आपका लीगल अवेयरनेस इंप्रूव होगा, लॉजिकल रीजनिंग इंप्रूव होगा, मतलब जितने भी सेक्शन है मैथमेटिक्स को छोड़कर, मैथमेटिक्स में भी यार मदद मिलेगी, एक बार में ही क्वेश्चन को पढ़ने पढ़ के समझ जाओगे अगर आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्ट्रांग होगा तो, राइट। इसलिए रीड करना बच्चों कम से कम कम से कम 2 से 3 घंटे रोज रीड करना बहुत ज़रूरी है।
जितनी कम समय में, जितने कम समय में आप पैसेज को पढ़कर समझ जाएंगे कि ये पैसेज क्या बोलना चाहता है, उतनी जल्दी सारे क्वेश्चंस के आंसर आप दे पाएंगे, राइट। तो मैं न्यूज़पेपर रीडिंग को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देता हूं क्लैट एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए, राइट। चलिए, तो यहां पर करंट अफेयर्स कैसे पढ़ना है, न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर कौन सा सर? द हिंदू बेस्ट है। उससे नीचे बात करें तो इंडियन एक्सप्रेस, उससे नीचे बात करें तो टाइम्स ऑफ इंडिया। ये तीनों में से एक पेपर आपको लगाना ही लगाना है, द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस या फिर द टाइम्स ऑफ इंडिया। समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। लीगल रीजनिंग में legal awareness and legal reasoning book आती है एपी भारद्वाज सर की, वो आपको परचेस करनी है। सिंपल हो रहा है। लॉजिकल रीजनिंग में modern approach to verbal and non verbal reasoning आती है आर एस अग्रवाल सर की, वो आपको परचेस करनी है। क्लियर हो रहा है यहाँ तक? सिर्फ एक एक बुक बता रखी है, मैं खर्चा नहीं करा रहा आपका, मैं खर्चा नहीं करवाना चाहता आपका, इसलिए अगर आपको बुक परचेज ही करनी है तो आप ये जा सकते हैं, नहीं तो सिर्फ और सिर्फ सैंपल पेपर उठाइए, ऑल इन वन गाइड मंगा सकते हैं आप आइडिया के लिए, और जितना हो सके सैंपल पेपर लगाते रहिए। जितना सैंपल पेपर लगाएंगे उतना आपको एग्जैक्ट आइडिया होगा कैसे ये क्वेश्चंस आते हैं, राइट। सेक्शन वाइज बुक अगर परचेज ही करनी है तो इनमें से आप एक परचेज कर सकते हैं। सिंपल हो रहा है। चलिए मैथ्स के लिए अगेन आर एस अग्रवाल सर की आती है quantitative aptitude for competitive examination, बस हो गया खेल खत्म। हमें ये स्टडी का सेट हमें तैयार रखना है। अगर आप स्पेसिफिक सेक्शन वाइज मंगा रहे हैं तो ये बुक्स मंगा सकते हैं, नहीं तो ऑल इन वन गाइड मंगाइए, आइडिया पूरा हो जाएगा आपको क्या आता है कैसे आता है, राइट। प्लस सैंपल पेपर, ये दो चीज़ें दो कैटेगरी में मैं डिवाइड कर रहा हूँ। एक कैटेगरी के बच्चे सिर्फ क्या खरीद सकते हैं, ऑल इन वन गाइड और सैंपल पेपर। दूसरी कैटेगरी के बच्चे क्या कर सकते हैं, ऑल इन वन की फिर उनको ज़रूरत नहीं है, हर सेक्शन की बुक मंगा सकते हैं और सैंपल पेपर लगाइए। जितने ज़्यादा सैंपल पेपर लगाएंगे आ, या फिर मॉक टेस्ट जिसको बोलते हैं, अगर वेबसाइट वगैरह में अगर पेड अवेलेबल होते हैं तो वो परचेस कर सकते हैं हम, नहीं तो आ, ऐसे ओसवाल के सैंपल पेपर भी बहुत अच्छे हैं, उनको लगाकर आप सॉल्ड हैं, फुली सॉल्ड सैंपल पेपर हैं, तो आप उनको परचेस कर कर अपनी प्रिपरेशन को इंप्रूव कर सकते हैं। न्यूज़पेपर पढ़ना इज़ अ मस्ट, वहां पर कोई ऑप्शन नहीं है, राइट। न्यूज़पेपर तो पढ़ना ही पढ़ना है, whether you are purchasing all in one guide और you are going with the book of every section. Simple हो रहा है बच्चों, समझ में आ रहा है? तो इस बनाने का, इस वीडियो को बनाने का एक ही मकसद है मेरा, एक सिंपल डायरेक्शन दे पाऊं आपको। मिनिमम मिनिमम दो से दो से तीन, फिर भी तीन मंथ, तीन मंथ प्रिपरेशन डेडिकेटेड होकर जरूरी है, नहीं तो सिर्फ पास हो पाओगे और सिर्फ पास होने से एनएलयू नहीं मिलेगा। सिंपल सिंपल क्या है बात कि एनएलयू के लिए रैंक होल्ड करनी जरूरी है, टॉप हंड्रेड में, टॉप फिफ्टी में आना जरूरी है अपने मन पसंदीदा एनएलयूज के लिए, राइट। सिंपल हो रहा है। तो यहां पर बहुत अच्छी तरीके से प्रिपरेशन बहुत जरूरी है, टोटल फोकस डेडिकेटेड होकर जरूरी है। अच्छा, एक क्वेश्चन यहां पर ले रहा हूं मैं, राइट, ज्यादा लंबा नहीं करूंगा वीडियो को, एक क्वेश्चन लेता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार बच्चे पूछते हैं मुझसे काउंसलिंग सेशन में भी।
कि सर बोर्ड की प्रिपरेशन करें या फिर क्लैट की, मेरा हमेशा आंसर ये रहता है क्लैट की प्रिपरेशन। क्यों? क्योंकि यार बोर्ड में 99% लाकर भी क्या कर लोगे, क्लैट में फेल हो गए और तुम्हारा मेन मकसद ही क्लैट को क्रैक कर कर एक लॉयर बनना है, एनएलयूज में एडमिशन है, तो मैटर क्या करेगा आपके लिए? क्लैट ज़रूरी है या फिर बोर्ड ज़्यादा ज़रूरी है? ऑब्वियस सी बात है क्लैट ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बोर्ड में 70% लाकर अगर तुम क्लैट क्रैक कर रहे हो और अपने मन पसंदीदा एनएलयूज तुम्हें मिल रहा है तो उससे अच्छी बात क्या हो सकती है, राइट? तो मतलब बोर्ड पे भी फोकस करो, लेकिन जो ज़्यादा फोकस है, मतलब 70-30 का रेशियो रख सकते हो। 70% टाइम अपना, जैसे मान लो 6 घंटे अगर आप स्टडी कर रहे हो थ्रू आउट द डे, तो अपनी 4 घंटे की स्ट्रेटेजी क्लैट को दो, 4 घंटे की स्ट्रेटेजी क्लैट को दो और 2 घंटे का टाइम अपना बोर्ड को दो। दिक्कत क्या आ रही है, राइट? अगर आप थोड़े भी ठीक ठाक बच्चे हो ना बच्चे लोग, तो 70% बोर्ड में लाना कोई हवा नहीं है, आराम से ला सकते हो आप। थोड़ा भी इंटेलिजेंस है, अबव एवरेज स्टूडेंट हो, आराम से लिया होगे आप बोर्ड में 70 प्लस, और इतने ही हमें चाहिए। हमें कोई साइंटिस्ट नहीं बनना है 99 या 95% लाकर। अगर आ रही है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें अपनी क्लैट की जो प्रिपरेशन है वो सेक्रीफाइस नहीं करनी है और बहाना नहीं देना। मुझे सबसे बुरा बहाना यही लगता है कि सर अब तो बोर्ड आ गए, बोर्ड के बाद ही एक महीने बाद ही क्लैट का एग्जामिनेशन है, अब क्या करें, अब कैसे प्रिपेयर करें। भैया जो प्रिपेयर करते हैं एनएलयूज जिनको मिलता है वो टेंथ के बाद ही प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देते हैं। अगर आपने नहीं करी है तो अब राइट टाइम है। बोर्ड के साथ साथ बोर्ड के साथ साथ जैसे मैंने बताया ना 70% वेटेज आपको क्लैट को देना है, 30% आपको बोर्ड को देना है, ताकि आप बोर्ड में भी ठीक ठाक कर पाओ और क्लैट को क्रैक कर पाओ। उम्मीद कर रहा हूं ये मेरा सजेशन आपके आ, समझ में आया होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। प्लीज़ आप वीडियो देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। ऐसे ही वीडियो के साथ मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी देना आएगा। Thank you so much.